तो दोस्तों, आज मैं PAYTM SHARE के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। तो गाइस ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो गाइस जिन लोगों ने पेटीएम के शेयर में इन्वेस्ट कर रखा है या फिर इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो वो लोग इस वीडियो को गाइस अंत तक देखिएगा ताकि आप किसी भी तरीके से कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट को मिस ना करें। सबसे पहले गाइस मैं आपको बता दूं कि पेटीएम के शेयर में जो गाइस अभी आपको आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा जो है गाइस चेंजेस देखने को मिल सकता है प्राइस में। उसके पीछे के क्या कारण है गाइस ये मैं आप सबको इस वीडियो के जरिए बता देता हूँ। सबसे पहले गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि पेटीएम के जो शेयर प्राइस है गाइस यहाँ पे ग्लोबल ब्रोकरेज आउटेज द्वारा जो है गाइस इसमें डबल अपग्रेड किया गया है स्टॉक रेटिंग में और इसके प्राइस को भी जो है रिवाइज किया गया है। तो ग्लोबल ब्रोकरेजेस आउट जो हैं उन्होंने जो है गाइस क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है उसको मद्देनज़र देखते हुए किया है और कंपनी के जो गाइस प्राइस है गाइस स्टॉक का वो आठ सौ रुपये का किया है। तो यहाँ पे गाइस किसी भी तरीके का कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। साथ ही मैं आपको बता देता हूँ गाइस पेटीएम का जो शेयर है गाइस वो नौ परसेंट तक का जो है गाइस डाउन हुआ था। उसके बाद में जो गाइस स्टॉक में थोड़ी रिकवरी, फिर से जो है गाइस ये नेगेटिव की तरफ ट्रेंड हुआ है। तो इसके पीछे का मार्केट में क्या आउटलुक रहा था, सबसे पहले तो गाइस मैं आपको बता दूं कि सेलिंग प्रेशर मार्केट में जो गाइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ था। उसी बीच भारतीय एयरटेल के जो सतीश मित्तल जी हैं उन्होंने भी जो गाइस एक मार्केट में न्यूज़ में आके बोला था इकोनॉमिक्स टाइम में कि वो किसी भी तरीके से जो है कोई भी हिस्सेदारी जो है नहीं ले रहे हैं और उन्होंने कुछ भी जो है गाइस बाय नहीं किया है पेटीएम में। तो इस वजह से मार्केट में जो है गाइस पेटीएम को लेकर थोड़ा सा नेगेटिव सेंटीमेंट था। साथ ही अगर आप उनमें से हो जिनको स्टॉक रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज रहती है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल Share Bazaar Dot Com को ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही जो गाइस अलीबाबा ने जो है अपनी टोटल स्टेक को सेल कर दिया है और पेटीएम ने भी जो है गाइस अपनी बायबैक प्रोसीजर को कंप्लीट कर लिया है। तो पेटीएम ने पाँच सौ पैंतालीस पर नौ रुपये के हिसाब से जो है गाइस साढ़े आठ सौ करोड़ के शेयर को बायबैक किया। उसके बाद जो कंपनी है गाइस ऑलमोस्ट इंडियन कंपनी जो है गाइस बन चुकी है। साथ ही मैं आपको बता दूं कि गाइस लास्ट ईयर पेटीएम के शेयर प्राइस में तब भी काफ़ी ज़्यादा जो है गाइस चेंजेस आए थे जब रिटेल इन्वेस्टर्स और कनाडा की जो पेंशन प्लान फर्म है गाइस उन्होंने अपनी स्टेक को जो है इंक्रीज़ किया था। तो रिटेल इन्वेस्टर्स की जो गाइस पिछले टाइम पे जो शेयर होल्डिंग थी गाइस वो यहाँ पे three point four nine percentage से जो है seven point seven two percent की जो फिनटेक कंपनी में बढ़ा दी गई, जिस वजह से जो गाइस मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब।